कि शख्स वो जो हकीकत में जिए, शख्स वो जो हकीकत में जिए, ख्वाबों में तो दुनिया बस जाती है। शख्स वो जो हकीकत में जिए, ख्वाबों में तो दुनिया बस जाती है। ये ज़िंदगी है जनाब, अकेली ही काटी जाती है, अकेली ही काटी जाती है। मेरे पापा ने मेरी तकदीर को बनाया है, मेरे पापा ने मेरी तकदीर को बनाया है और मेरे लिए खुदा को हर रोज़ पढ़ाया है। वो जताते नहीं मुझसे कितना प्यार करते हैं, वो जताते नहीं मुझसे कितना प्यार करते हैं। हर रोज़ हमारी खुशी के लिए ज़िंदगी से लड़ते हैं, हर रोज़ हमारी खुशी के लिए ज़िंदगी से लड़ते हैं। और जलने वालों की ज़िंदगी को मैं एक दिन नर्क बनाऊंगा, और जलने वालों की ज़िंदगी को मैं एक दिन नर्क बनाऊंगा। बात अगर मेरे पापा तक आई तो मैं यमराज से भी लड़ जाऊंगा। जिस दिन मेरी आखिरी रात हो, मेरे सिर पर बस मेरे माँ बाप का हाथ हो। जिस दिन मेरी आखिरी रात हो, मेरे सिर पर बस मेरे माँ बाप का हाथ हो। बस इतनी सी मिन्नत है खुदा से, बस इतनी सी मिन्नत है खुदा से कि अगले जन्म में यही माँ बाप मेरे साथ हों। मेरी धरती माँ की कोख से जन्मा था वो सूरवीर, वो सूरमा था। वो Bhagat Singh Ki Toli ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। ना सुख देखा ना प्यार, ना ही देखा अपना परिवार, ना सुख देखा ना प्यार, ना ही देखा अपना परिवार। मानो मेरी भारत माँ को बेड़ियों से आज़ाद कराने आई थी। वो Bhagat Singh Ki Toli ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। जहाँ गुलामों की जंजीरों में, जहाँ गुलामी की जंजीरों में भारत का भविष्य जकड़ा था, जहाँ भारतवासियों के ऊपर अंग्रेज़ों का चमड़ा था, जहाँ अपने लहू से इन वीरों ने धरती माँ की मांग सजाई थी, वो Bhagat Singh Ki Toli ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। इन कलाम के नारों ने हर हिंदुस्तानी के दिल में आग लगाई थी। इन कलाम के नारों ने हर हिंदुस्तानी के दिल में आग लगाई थी। बहरों को सुनने के लिए धमाकों की ज़रूरत होती है, यह बात Bhagat Singh ने याद दिलाई थी। बहरों को सुनने के लिए धमाकों की ज़रूरत होती है, यह बात Bhagat Singh ने याद दिलाई थी। जहाँ जेल में 55 दिन भूखा रहकर हर हिंदुस्तानी शेरों ने सब्र की आग जलाई थी, जहाँ कुछ वीर शहीद हुए पर अन्न अंदर नहीं जाने दिया और अपनी बात मनवाई थी, वो Bhagat Singh Ki Toli ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी।
वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। चंद्रशेखर आज़ाद ने यह कसम खाई, अंग्रेज़ों की गोली से नहीं मरेंगे, यह बात बताई थी। चंद्रशेखर आज़ाद ने यह कसम खाई, अंग्रेज़ों की गोली से नहीं मरेंगे, यह बात बताई थी। वो शेर किसी के हाथ ना आया, अंग्रेज़ों कुत्तों को बहुत दौड़ाया। वो शेर किसी के हाथ ना आया, अंग्रेज़ों कुत्तों को बहुत दौड़ाया। फिर आखिरी वक्त पर अपनी मिट्टी को चूमकर उसने अपनी धरती माँ की गोद में जान गंवाई थी। वो Bhagat Singh की टोली ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी। वो आखिरी वक्त पर भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव हंसते हंसते फांसी झूल गए। वो आखिरी वक्त पर भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव हंसते हंसते फांसी झूल गए। ना आंखों में खौफ था, ना मौत से कोई फरमाइश थी, बस चाहिए था उन्हें आज़ाद और स्वतंत्र भारत। ये बात उन्होंने पूरे जोर शोर से सुनाई थी। वो Bhagat Singh की टोली ने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी। वो आज़ाद भारत का सपना लेकर मतवालों की टोली आई थी।